जय हिंद फ्रेंड्स। आज हम लोग Engineering Mathematics के अपने अगले टॉपिक की ओर बढ़ेंगे। हमने एक टॉपिक ख़त्म कर लिया, एक क्या वैसे तो दो ख़त्म कर लिया, एक था डिटर्मिनेंट और दूसरा था मैट्रिसेस। इन टॉपिक्स का रिवीजन आप लोग कर रहे होंगे और अब हम अगले टॉपिक की ओर बढ़ते हैं और उसका नाम है Differential Equations. ठीक, तो नेक्स्ट टॉपिक की ओर चलते हैं, Differential Equations. ठीक, Differential Equations में आपको दो चीज़ें हमेशा जो है प्रैक्टिस होनी चाहिए इस चैप्टर को शुरू करने से पहले। पहली बात तो डिफरेंशिएशन की और दूसरा इंटीग्रेशन। इसका इस्तेमाल करेंगे इक्वेशन को, नॉर्मल इक्वेशन को Differential Equation में बदलना हो तो हम डिफरेंशिएशन का इस्तेमाल करेंगे, और अगर रिवर्स करना हो Differential Equation को का सॉल्यूशन निकालना हो या उसको नॉर्मल इक्वेशन में चेंज करना हो, नॉर्मल इक्वेशन को कभी-कभार ये भी बोल देते हैं ऑर्डिनरी इक्वेशन, साधारण समीकरण, उसमें बदलना हो तो हम किसका इस्तेमाल करेंगे, इंटीग्रेशन का। तो डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन के आपको बेसिक फार्मूले क्लियर होने चाहिए। ठीक, पहली चीज़ तो ये। दूसरी चीज़ ये कि Differential Equation कहते किसे हैं। Differential Equation में तीन टर्म होंगे, एक तो derivative plus independent variable plus constant, ये तीन टर्म होंगे। इंडिपेंडेंट वेरिएबल या डिपेंडेंट वेरिएबल भी यहाँ पर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। ये तीन टर्म होंगे। Differential Equation में जो हमारे सिलेबस में है वो दो टाइप की Differential Equation है। कौन कौन सी? एक तो है ऑर्डिनरी Differential Equation और दूसरी है partial differential equation. Ordinary differential equation वो होती है जब हम ये लिखते हैं टी, यहाँ पर ये तब बनेगी, ऑर्डिनरी Differential Equation कहते किसे हैं, ये जो y है इसको बोलते हैं डिपेंडेंट, डिपेंडेंट वेरिएबल, जिसका वैल्यू क्या हो, चेंज हो, और x होता है, x को इंडिपेंडेंट वेरिएबल बोलते हैं, इंडिपेंडेंट वेरिएबल। तो ऑर्डिनरी Differential Equation तब बनती है when only one independent variable is present. जैसे, जैसे ये y is equal to x square plus two x plus four, अगर ये लिखा है तो यहाँ पर क्या है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल x है, और x का जैसे जैसे मान बदलेगा y का मान बदलता जाएगा। तो y को हम x के रूप में जब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या लिखेंगे, dy by D x. इसको बोलते हैं डिफ्रेंशिएशन का ऑपरेटर, d by D x को। वो किस पर ऑपरेट कर रहा, y पर। लेकिन जब more than one independent variable हो, more than one independent variable हो, एक से ज़्यादा इंडिपेंडेंट वेरिएबल हो, तो बनती है हमारी पार्शियल Differential Equation. और पार्शियल Differential Equation को कुछ इस तरीके से डिनोट किया जाता है। इसका क्या मतलब है कि पार्स एक्स के, एक्स का y का partial differentiation with respect to x, ठीक। इसका मतलब ये हुआ कि y केवल x पर डिपेंड नहीं कर रहा, y ए x के अलावा भी कोई वो है वेरिएबल जिस पर वो डिपेंड कर रहा। तो सपोज मैं y को लिखता हूँ x square t plus t square plus x t square plus four. तो यहाँ पर y क्या है, दो लोगों का फंक्शन है, एक x का और एक t का। तो इसमें क्या करते हैं, इसका ये मतलब है partial differentiation, partial differentiation of y with respect to x. अब जब x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे तो दूसरा इंडिपेंडेंट वेरिएबल क्या होगा? तो यहाँ पर दूसरा इंडिपेंडेंट वेरिएबल को कांस्टेंट मानेंगे। दूसरा क्या, अगर तीसरा भी हुआ, चौथा भी हुआ, सबको कांस्टेंट मानेंगे। जिसके रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन कर रहे हैं खाली उसको देखेंगे बस, बाकी सब हमारे लिए क्या है, कांस्टेंट की तरह ट्रीट हो किए जाएँगे। इसी तरह जब del y by del t निकालेंगे, तो इसका मतलब कि हम y का डिफरेंशिएशन किसके रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, t के रिस्पेक्ट में। तो t के अलावा जितने भी बाकी वेरिएबल हैं इंडिपेंडेंट, वो सारे के सारे क्या हैं, कांस्टेंट हमारे लिए। ठीक, बात समझ में आ गई। तो ऑर्डिनरी Differential Equation और पार्शियल Differential Equation की कहानी आपको समझ में आ गई। अब हम आगे बढ़ते हैं और इसमें दो टर्म आपको याद रखना है। वो क्या याद रखना है? Differential Equation पढ़ने के पहले हमें दो टर्म आपको बताने होंगे, वो टर्म आपको बार-बार रिपीट होंगे। पहला है order of differential equation, DE का मतलब Differential Equation, और दूसरा है Degree of Differential Equation. ये दोनों वर्ड Order और Degree, ये दोनों जगह लागू होंगे, एक तो ऑर्डिनरी Differential Equation में भी और पार्शियल में भी। ठीक, तो Order of Differential Equation, अभी हम ऑर्डिनरी की बात कर रहे हैं, ऑर्डिनरी में ही पढ़ेंगे अभी शुरुआत में, फिर हम पार्शियल में जाएँगे। तो बाय डिफॉल्ट आपको कुछ न दिया जाए तो आप ये मानेंगे कि ऑर्डिनरी Differential Equation की बात चल रही है। तो Order of Differential Equation क्या होता है वो जान लेते हैं। Order of Differential Equation होता है the maximum derivative, order of maximum, order of maximum derivative. जैसे इसमें मैक्सिमम डेरिवेटिव क्या है, कितनी मैक्सिमम बार डिफरेंशिएशन किया गया है, तो दो बार, तो इसका Order कितना हुआ, दो। जितनी मैक्सिमम बार डेरिवेशन, डेरिवेशन किया गया हो, वो, अ, डेरिवेटिव लिया गया हो, डिफरेंशिएशन किया गया हो, वो क्या होगा उसका Order. एक एग्जाम्पल के थ्रू और समझते हैं।
ये लिखा है y का मैक्सिमम कितनी बार डिफरेंशिएशन किया गया है? एक बार, केवल एक ही डेरिवेटिव है dy by D x. ये तो उसकी पावर है ना, डिफरेंशिएशन तो मैक्सिमम एक ही बार हो रखा है ना, ठीक है। तो इसकी Order क्या हो जाएगी इस इक्वेशन का? One. Highest derivative, maximum derivative या हाईएस्ट डेरिवेटिव, कुछ भी कहिए, ठीक, वो उसका क्या बताएगा? Order. और Degree क्या बताएगी? हाईएस्ट डेरिवेटिव तो Order बताएगा। अब उस हाईएस्ट डेरिवेटिव की जो पावर होगी, की पावर वो क्या बताएगी? Degree. लेकिन यहाँ पर शर्त है कि जब हम हाईएस्ट डेरिवेटिव की पावर देखेंगे तो दो कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए। Equation must be free from radical sign and fraction. ना तो वहाँ पर कोई रेडिकल साइन होना चाहिए और ना ही फ्रैक्शन होना चाहिए। फ्रैक्शन का मतलब क्या हुआ? भिन्न के रूप में नहीं होना चाहिए। जैसे अगर मैं इसकी Degree की बात करूँ तो इस मैक्सिमम डेरिवेटिव की पावर कितनी है? वन। तो इसकी Order तो टू है, लेकिन Degree इसका क्या है इस इक्वेशन का? वन। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर Order तो वन है, लेकिन इसकी पावर क्या है? हाईएस्ट डेरिवेटिव की मैक्सिमम पावर वो क्या है? दो। यहाँ पर एक है और यहाँ पर है दो, तो जो मैक्सिमम लेंगे वो लेंगे, तो यहाँ पर भी Degree क्या हो जाएगी? दो। तो जो हाईएस्ट डेरिवेटिव होता है, कितनी बार डिफरेंशिएशन हो रखा है वो बताएगा Order, और उस मैक्सिमम डेरिवेटिव की जो पावर होगी वो क्या बताएगी? Degree. लेकिन उस पावर को निकालते समय ये ध्यान रखना है कि इक्वेशन में कोई भी फ्रैक्शन और रेडिकल साइन ना हो, ठीक। अब चलिए जरा आपको एक एग्जाम्पल के तौर पर समझा देता हूँ। जैसे ये लिखा है d square by d x square की power three by two plus d y by d x square plus two y is equal to zero. अगर आपको इसमें पूछा जाए Order, तो Order क्या बताएँगे? Order ये बताएँगे कि जो हाईएस्ट डेरिवेटिव हो क्या है, y का कितनी बार डिफरेंशिएशन हो रखा है? दो बार, तो Order तो हो गया दो। लेकिन Degree.
Degree में क्या करेंगे? Degree में एक करेंगे कि यहाँ पर क्या आ रहा है? फ्रैक्शन। और फ्रैक्शन आ रहा तो सबसे पहले इस फ्रैक्शन को आपको हटाना है। तो क्या करेंगे? इधर लिखेंगे d square y by d x square की पावर थ्री बाई टू, बाकी को इधर ले आइए, d y by d x का स्क्वायर प्लस टू वाई। ये टू का हटेगा जब हम दोनों तरफ क्या कर दें, स्क्वायर कर दें, तो d square y by d x square की power three is equal to, इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या मिल जाएगा, माइनस का बन जाएगा ये प्लस, तो ये क्या बन जाएगा, d y by d x का whole square plus two y और इस पूरे का। अब यहाँ पर फ्रैक्शन नहीं है और फ्रैक्शन नहीं है तो इसका मैक्सिमम पावर कितना है, थ्री, तो इसकी Degree क्या हो जाएगी, थ्री। ये याद रखिएगा कि Degree और पावर हमेशा एक पॉजिटिव इंटीजर ही होंगे, ना तो निगेटिव होगा ना फ्रैक्शन में आएगा। ठीक, एक चीज आपको और बता दें जो कि आगे आपके काम आएगा, नंबर ऑफ Order क्या बताता है, जो Order की वैल्यू होती है वो क्या बताती है, वो ये बताती है numbers of arbitrary constant in equations, constants in equation. मतलब अगर मैं इस इक्वेशन को सॉल्व करूंगा तो सॉल्यूशन कुछ ऐसा आएगा, a function of x plus b function of x, या कांस्टेंट, फंक्शन ऑफ एक्स भी आ सकता है, कांस्टेंट भी आ सकता है। मतलब जितना इसका Order होगा उसमें कांस्टेंट उतने ही होंगे, उससे ज़्यादा कभी नहीं होंगे। ये इसका महत्व है, इंपॉर्टेंस है Order का। Degree से हम डिसाइड नहीं करते, हमेशा किससे डिसाइड करेंगे, Order से। जितना Order होगा उतने ही आपके कांस्टेंट रहेंगे इक्वेशन में या सॉल्यूशन में। ठीक है, और अगर कांस्टेंट जितने हैं तो आपको ये जानना है कि उतने Order की आपकी Differential Equation होगी, वाइस वर्सा भी ट्रू है। ठीक है, तो Order क्या बताता है, Differential Equation में को जब सॉल्व करेंगे तो जो इक्वेशन आएगी या जो सोल्यूशन आएगा उसमें कितने कांस्टेंट होंगे, ये इसका क्या बताता है, Order बताता है। ठीक, चलिए अब हम देखते हैं formation of differential equation. Differential equation को बनाते कैसे हैं। ठीक, तो बनाते कैसे हैं, तो सीधी सी बात यह है, ऑर्डिनरी इक्वेशन का डिफरेंशिएशन करके।
By differentiating the ordinar ordinary equation and eliminating the arbitrary constant. जो हमारे कॉन्स्टेंट्स हैं, जनरल कांस्टेंट, उनको क्या करना है, हमें एलिमिनेट करना है। मैंने बता दिया है कि जितने कांस्टेंट होंगे उतने ही Order का आपको इक्वेशन बनाना पड़ेगा। अगर उतने Order तक आप नहीं पहुंचे, इसका मतलब कि आपकी Differential Equation नहीं है। ठीक, तो चलिए देख लेते हैं। जो बुक मैं फॉलो कर रहा हूँ वो मैं H K Das Engineering Mathematics follow कर रहा हूँ, एडवांस्ड Engineering Mathematics। एनपी बाली भी आप फॉलो कर सकते हैं या कोई भी किसी भी ऑथर की आप फॉलो कर सकते हैं। तरीका एक ही है, क्वेश्चन जो एग्जाम्पल में दिए गए हैं, एक्सरसाइज में दिए गए हैं, मैक्सिमम कोशिश कीजिएगा एग्जाम्पल सॉल्व करने का। एग्जाम्पल अगर आपके कमांड में है तो मैक्सिमम क्वेश्चन एग्जाम्पल से ही आते हैं, एक्सरसाइज केवल प्रैक्टिस के लिए है। ठीक है, तो आप ये ध्यान रखिएगा कि एग्जाम्पल कोई भी मत छोड़िएगा, एग्जाम्पल को बिना सॉल्व किए मत जाइएगा। ठीक है, वो आपको सॉल्व करना है। आप किसी भी क्वेश्चन से आप किसी भी बुक को फॉलो कर सकते हैं, कहीं से भी क्वेश्चन लगा सकते हैं। कॉन्सेप्ट के लिए एक ही बुक पढ़िएगा। तो मैं एच के दास को फॉलो कर रहा हूँ, ये इजीली अवेलेबल है ऑनलाइन, इस वजह से। ठीक है, दूसरा जो है एन पी बाली भी एक बुक चलती है, उसको भी आप फॉलो कर सकते हैं। फिर एक ग्रेवाल करके कोई राइटर हैं, उनकी भी चलती है। ठीक है, तो जिसका भी आपको सुविधा हो, जो आपके पास इजीली अवेलेबल हो, उसको आप फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए अब हम क्वेश्चन लेते हैं और ये देखते हैं कि Differential Equation को बनाते कैसे हैं। ठीक, ये हमारा ये हमारा क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि form the differential equation by eliminating arbitrary constant in the following cases, also write down the order of differential equation obtained. तो y is equal to क्या है, a x plus a square. ठीक, तो यहाँ पर एक कांस्टेंट ये है, तो d y by d x क्या मिला? अगर मैं डिफ्रेंसिएशन करूँ तो क्या मिलेगा? ए। ठीक। अच्छा, एक चीज़ और आपको बताना था, वो भी मैं आपको बताए दे रहा हूँ। चलिए आगे बता देंगे। पहली बात तो आपको डिफ्रेंसिएशन एंड इंटीग्रेशन के फार्मूले ये आपको याद रखने हैं, ठीक है। तो डिफ्रेंसिएशन का फार्मूला क्या है? X की पावर n का अगर मैं डिफ्रेंसिएशन करूँगा तो आता है n x की पावर n माइनस वन, ठीक। सिमिलरली अगर इंटीग्रेशन करूँगा x की पावर n का, यहाँ पर क्या करते हैं, n को मल्टीप्लाई में लाते हैं और फिर n पावर में से एक सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। यहाँ पर क्या करते हैं, पावर में एक जोड़ देंगे और उसको जो होगा पावर में एक जुड़ा जाएगा उसको क्या करेंगे, उससे भाग कर देंगे। यहाँ पर क्या करते थे, मल्टीप्लाई करते थे, ठीक। यहाँ पर क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। तो इसी फार्मूले का इस्तेमाल करके हमने ये किया। ए की वैल्यू आपको मिल गई, एक ही कांस्टेंट है, तो Order of differential equation क्या होगा, एक। अब ये वाली वैल्यू वहाँ पर जाकर पुट कर दीजिए, तो y is equal to क्या मिला, d y by d x x plus d y by d x का। ये ध्यान रखिएगा, जो आपकी इक्वेशन बनेगी उसमें कभी भी कांस्टेंट टर्म नज़र नहीं आएँगे, उसमें सॉरी आर्बिट्रेरी कांस्टेंट नज़र नहीं आएँगे, A B C D X ये सब नज़र नहीं आएँगे। या तो उसमें कोई नंबर नज़र आएगा दो तीन चार पाँच minus one minus two something, या एक्स और वाई या उनके डेरिवेटिव, इसके अलावा और कोई नज़र नहीं आएगा। अगर नज़र आ रहा है इसका मतलब समझ जाइए कि अभी आपको सॉल्व करना और बाकी है, मतलब अभी आप एग्जैक्ट आंसर पर नहीं पहुँचे, ठीक है। चलिए अब इसका अगर आपसे पूछा जाए कि Order क्या है तो क्या बताएँगे, वन। और पूछा जाए कि Degree क्या है तो Degree क्या है, जो मैक्सिमम डेरिवेटिव है वो है एक बार डिफरेंशिएशन किया गया उसकी मैक्सिमम पावर कितनी है, दो, तो Degree इसकी क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि y is equal to a cos x plus b sin x। ये कितने कांस्टेंट हैं, दो, तो हमें सेकेंड Order की Differential Equation बनानी ही बनानी है। तो बिना कुछ सोचे समझे फर्स्ट डेरिवेटिव कर दीजिए, फर्स्ट डिफरेंशिएशन, कांस्टेंट कांस्टेंट ही रहेगा, कॉस का डिफरेंशिएशन माइनस साइन होता है तो minus sine x plus b sine x का डिफरेंशिएशन कॉस एक्स होता है।
फिर दोबारा कर दीजिए differentiation, d square y by d x square minus a, sine का डिफ्रेंसिएशन कॉस और कॉस का डिफ्रेंसिएशन माइनस साइन। ठीक, तो d square y by d x square is equal to, यहाँ से माइनस कॉमन ले लीजिए, माइनस कॉमन लेंगे तो क्या बचेगा, a cos x plus b sine x, यही बचेगा कॉस एक्स का। ठीक, फिर क्या हुआ, d square y by d x square is equal to minus, ये क्या लिखा है, वाई, ये आपका आंसर है। इसी को थोड़ा सजा कर लिख दीजिए, d square y by d x square plus y is equal to zero. यहाँ पर आपको ये समझ में आ रहा होगा कि इसकी मैक्सिमम डेरिवेटिव क्या है, दो, तो इसका Order कितना हुआ, दो। इस मैक्सिमम डेरिवेटिव की पावर कितनी है, वन, तो इसकी Degree क्या हो गई। कहीं कोई दिक्कत हो तो पूछ लीजिए, चीज़ें समझ में आ रही होंगी। ये तभी समझ में आएंगी जब आपको डिफ्रेंसिएशन और इंटीग्रेशन आते हैं, बेसिक फार्मूले, खाली बेसिक फार्मूले जानने की ज़रूरत है बस। ठीक, चलिए थर्ड क्वेश्चन सी क्या दिया है, y square is equal to a x square plus b x plus c. पहली बात दिमाग में आना चाहिए कि यहाँ पर कितने कांस्टेंट है, आर्बिट्रेरी कांस्टेंट तीन, तो इस इक्वेशन, इससे जो Differential Equation बनेगी उसका Order कितना होना चाहिए, तीन। तो पहले एक बार डिफ्रेंशिएट करते हैं, तो वाई स्क्वायर का डिफ्रेंसिएशन टू वाई, फिर वाई बचा तो वाई का है d y by d x is equal to क्या आएगा, two a x plus b, यही आएगा। ठीक, दोबारा करते हैं, टू फर्स्ट इंटू सेकंड का फार्मूला लगा दीजिए, फर्स्ट सेकंड का डिफ्रेंसिएशन प्लस सेकंड फर्स्ट का डिफ्रेंसिएशन, y का differentiation d y by d x is equal to क्या आया, टू ए, यही आया। टू से टू कैंसिल, तो a की वैल्यू हमें क्या मिली, y d square y by d x square plus d y by d x का होल स्क्वायर।
ठीक, अब अगर मैं एक बार और करता हूँ डिफ्रेंसिएशन तो मुझे क्या मिलेगा? कांस्टेंट का डिफ्रेंसिएशन ज़ीरो, यहाँ पर फर्स्ट सेकंड का फार्मूला फिर से लगा दीजिए, तो फर्स्ट सेकंड का डिफ्रेंसिएशन प्लस सेकंड फर्स्ट का डिफ्रेंसिएशन प्लस इसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो क्या आएगा? Two d y by d x into क्या आएगा? D square y by d x square. ठीक, अब थर्ड थर्ड Order का हो गया। ठीक है, इसमें कोई कांस्टेंट नहीं है, नहीं है, तो फिर आप क्या कर दीजिए इसको, ये आपका आंसर है। ठीक, कहीं कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, थर्ड Order आपको मिल गया। लास्ट इक्वेशन में कोई भी आर्बिट्रेरी कांस्टेंट नहीं है। अगर आर्बिट्रेरी कांस्टेंट होता फिर हम एक बार डिफ्रेंशिएट करते। यहाँ पर तीन मैक्सिमम आर्बिट्रेरी कांस्टेंट हैं तो इसका मैक्सिमम Order क्या है? थ्री। अब अगर यहाँ पर Order आपसे पूछा जाए तो Order तो हो जाएगा थ्री, क्यों? क्योंकि मैक्सिमम डेरिवेटिव क्या है? थ्री, और उस मैक्सिमम डेरिवेटिव की पावर कितनी है? वन, तो यहाँ पर Degree क्या हो जाएगी? ठीक, बात समझ में आ गई? ठीक है, अब एक्सरसाइज करना हो कर लीजिए। ये दोनों term d square y by d x square d y by d x, ये और ये ऐड हो जाएँगे क्योंकि दोनों एक ही टर्म लिखे हैं, तो आपका आंसर क्या मिल जाएगा? Y d cube y d x cube plus three d y by d x into d square y by d x square is equal to zero. ये आपका आंसर है, यही आंसर यहाँ पर दिया गया है ये। ठीक, चलिए।
ये क्या कह रहा? Write the order and degree of following differential equation. यहाँ पर समझ में आ रहा होगा कि हाईएस्ट डेरिवेटिव क्या है, टू, तो इसका Order कितना हो गया, टू, Order टू हो गया और हाईएस्ट डेरिवेटिव की पावर कितनी है, वन, तो इसका Degree क्या हो गया। यहाँ पर देखिए सेकंड वाला क्वेश्चन मैं बताए दे रहा हूँ, one plus d y by d x की power two three by two, y का मैक्सिमम डेरिवेटिव कितना है, दो बार, तो Order तो हो गया दो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब हमें क्या निकालना है, Degree. Degree के पहले ये ध्यान रखिए कि यहाँ पर क्या है, फ्रैक्शन। ये फ्रैक्शन कब हटेगा, जब हम दोनों तरफ स्क्वायर कर दें, तो स्क्वायर कर दीजिए, तो one plus d y by d x का होल स्क्वायर थ्री, अब इसकी ये हो जाएगी क्या, Degree. जो हाईएस्ट डेरिवेटिव है उसकी पावर क्या है, दो, तो ये हो जाएगी क्या, Degree. यहाँ पर देखिए हाईएस्ट डेरिवेटिव क्या है, टू, दो बार डिफ्रेंशिएशन हुआ है, इसका मतलब कि Degree क्या है, वो Order क्या है, दो, लेकिन उसकी पावर क्या है डेरिवेटिव की, थ्री, तो Order हुआ दो और Degree हुई तीन। ठीक, चलिए आगे क्या कह रहा है, ये एग्जाम्पल देना है, a linear differential equation of second order first degree. Second order first degree का मतलब, सेकंड Order का मतलब ये हो और फर्स्ट Degree का मतलब इसकी पावर क्या हो, वन, तो इसके आगे कुछ भी लिख दीजिए, फोर वाई ही लिख दीजिए इज इक्वल टू जीरो, ये आपका बन गया इक्वेशन। ठीक, फिर क्या कह रहा है, a non linear differential equation of second order second degree, ये सेकंड Order है, इसी को सेकंड Degree कर दीजिएगा। फिर क्या कह रहा है, सेकंड Order थर्ड Degree, ये सेकंड Order है, इसी को थर्ड Degree क्यूब कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। ठीक, या इसी के एग्जाम्पल यहाँ पर ये दिए गए हैं क्वेश्चन में। ठीक, आगे बढ़िए, obtain the differential equation of which y square is equal to four a x plus a is a solution. तो हमें क्या दिया है, y square is equal to four a x plus four a square, ये दिया गया है। ठीक, तो टू डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, two y d y by d x is equal to क्या आ जाएगा, फोर ए, यही आ जाएगा, दो दूना चार, तो ए का मान क्या निकला, y by two d y by d x. A की वैल्यू वहाँ पर जाकर के पुट कर दीजिए, तो क्या मिल जाएगा, y square is equal to Four y by two d y by d x plus four y by two d y by d x का मूल्य। तो क्या आया? वाई स्क्वायर बराबर two y d y by d x plus ये स्क्वायर करेंगे four cancel y square d y by d x का। इसमें कोई कांस्टेंट नहीं है, जब कोई कांस्टेंट नहीं है तो यही हमारा ठीक। यहाँ पर x था, x का हमसे छूट गया, x यहाँ पर लिख लीजिए। ठीक, इसी को y स्क्वायर को इधर ले आएँगे तो आपको आंसर मिल या इसी को आप आंसर लिख सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्या लिखा है? Obtain the differential equation associated with the primitive ax square plus by square is equal to 1। कितने कांस्टेंट हैं? दो। तो आपकी Differential Equation कितने Order की बनेगी? दो Order. Order उसका क्या होगा? Two. A x square plus b y square is equal to one. Differentiate कर दीजिए x के रिस्पेक्ट में, तो two a x plus two b y d y by d x is equal to zero. इसी इक्वेशन को ऐसे भी लिख सकते हैं, a x plus b y d y by d x is equal to zero. Two से हमने भाग कर दिया। अगेन डिफ्रेंशिएट कर दीजिए तो आ जाएगा ए प्लस बी क्या हो जाएगा, फर्स्ट इंटू सेकंड, तो फर्स्ट सेकंड का डिफ्रेंसिएशन प्लस सेकंड और फर्स्ट का डिफ्रेंसिएशन इक्वल टू जीरो। तो यहाँ से क्या मिला, y d square y by d x square plus d y by d x का whole square is equal to zero. ये आपको मिला। अब हमें ए और बी को क्या करना है, एलिमिनेट करना है। तो ए और बी को एलिमिनेट करने के लिए क्या करते हैं, ये है इक्वेशन टू और फर्स्ट डेरिवेटिव की इक्वेशन थी। यहाँ क्या कीजिए, x का मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो लिखिए equation two is multiplied by x and subtract it by one. यहाँ पर टू एक्स का मल्टीप्लाई करके और यहाँ से सब्ट्रैक्ट कर दिए। जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या मिलेगा? ऐसा क्यों किए? ताकि हमारा ए कैंसिल हो जाए। तो पहली बात तो यहाँ पर x का मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा? A x plus b x y d square y by d x square plus x d y by d x का whole square is equal to zero. ये वाली इक्वेशन क्या लिखी है? A x plus b y d y by d x is equal to zero. यहाँ से ए एक्स की वैल्यू निकालिए, वो हो जाएगी minus b y d y by d x और ये वाली वैल्यू यहाँ पर पुट कर दीजिए। जब पुट करेंगे तो हमें क्या मिलेगा? Minus b y d y by d x plus b x y d square y by d x square plus x d y by d x का whole square is equal to zero. B common ले लीजिए और बी कॉमन लेते ही भाग दे दीजिए बी से, बी को हटा दीजिए तो आपका इक्वेशन क्या बनेगा? X y d square y by d x square plus x d y by d x का whole square minus y d y by d x. यहाँ पर कोई भी कांस्टेंट नहीं होना चाहिए। कांस्टेंट कितने थे? ए और बी, यहाँ पर कोई नहीं है, ये आपका आंसर है। कहीं कोई दिक्कत हो तो पूछिएगा, अदरवाइज आगे बढ़ते हैं। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा? Find the differential equation corresponding to this. Same case है, निकाल लेते हैं।
क्वेश्चन क्या है? Y is equal to a e की power three x plus b e की पावर x। कितने कांस्टेंट हैं? दो। तो Differential Equation जो बनेगी उसका Order क्या होगा? दो। ठीक, तो d y by d x, e की पावर ए एक्स का डिफ्रेंसिएशन होता है ई की power a x into a. ठीक, तो ये क्या हो जाएगा? थ्री ए ई की power three x plus b e की पावर एक्स। ठीक, दोबारा से करते हैं। D square y by d x square कितना हो जाएगा? नाइन ए ई की power three x plus b e की पावर एक्स। ठीक, दोनों इक्वेशन को क्या कर देते हैं? सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। तो ये कैंसिल, क्या हुआ? D y by d x minus d square y by d x square is equal to, ये कितना हो गया? माइनस सिक्स ए की पावर डी एक्स। ये हुआ, ये था फर्स्ट, ये था सेकंड, ये है इक्वेशन थर्ड। ठीक, हम इसमें से इसको भी घटा देते हैं ताकि b और b cancel हो जाए, तो इसको मान लेते हैं फोर्थ इक्वेशन, ये दिया ही है। ठीक है, तो क्या लिखते हैं? D y by d x minus y is equal to, अगर इस इक्वेशन से इसको घटाएँगे तो b ये वाले तो कैंसिल हो जाएँगे, थ्री ए में से ए गया टू ए, तो टू ए ई की पावर डी एक्स। ठीक, तो ए टू ए ई की पावर थ्री एक्स का मान ये है, यहाँ पर जाकर पुट कर दीजिए। तो क्या लिखेंगे? लिखेंगे ये कि d y by d x minus d square y by d x square minus वो इक्वल टू माइनस थ्री, और थ्री के बाद ये d y by d x minus y रख सकते हैं ना। इस सिक्स को क्या लिख दीजिए, थ्री इंटू टू, और ये पूरा मिला करके इसका मान ये है, यहाँ पर जा करके पुट कर दीजिए। इसको इधर ले आइए, ये माइनस थ्री का क्या हो जाएगा फोर, तो four d y by d x minus d square y by d x square, और ये माइनस थ्री वाई है इधर आएगा, ये प्लस थ्री वाई है इधर आएगा minus three y equal to zero. Arrange कीजिए, पहले हाइयर Order लिखिए माइनस के साथ, फिर माइनस से मल्टीप्लाई भी कर दीजिए।
इसका Order कितना है? दो। दो आना ही था, क्यों? क्योंकि इसमें कांस्टेंट कितने हैं? दो, ए और ठीक। आगे क्या कह रहा? By the elimination of constant a and b find the differential equation this is a solution. ठीक, इसका कहने का ये मतलब है कि इसका Differential Equation बनाइए। तो इसका Differential Equation बना लेते हैं। Y is equal to क्या दिया है? E की power x a cos x plus b sin x। कितने कांस्टेंट हैं? दो। तो मैक्सिमम Order कितना होगा Differential Equation का? दो। तो d y by d x, a और b का मल्टीप्लिकेशन का फार्मूला लगा दीजिए। फर्स्ट फंक्शन ए और बी नहीं, फर्स्ट और सेकंड लिखते हैं। ये फर्स्ट है, ये सेकंड है पूरा। तो फर्स्ट फंक्शन सेकंड का डिफरेंशिएशन, इसका डिफरेंशिएशन कर दीजिए। तो ए कॉस एक्स का डिफरेंशिएशन माइनस साइन और साइन का differentiation cos plus second function a cos x plus b sine x into first function का डिफरेंशिएशन। ये क्या लिखा है? Y। ठीक, तो y को इधर लेते आइए, तो d y by d x minus y is equal to e की power x minus a sine x plus b cos x. Again differentiate, क्योंकि हमें सेकंड Order तक पहुंचना ही पहुंचना है। तो d square y by d x square, इसका डिफरेंशिएशन हो गया, और इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो आ जाएगा d y by d x. Again first और सेकंड का फार्मूला, तो फर्स्ट फंक्शन सेकंड का differentiation minus a sine x का कॉस एक्स और कॉस एक्स का minus sine x plus second function into first का डिफरेंशिएशन, ई की पावर एक्स का डिफरेंशिएशन ई की power x, d square y by d x square minus d y by d x is equal to, ये क्या लिखा है? ये लिखा है y विद माइनस साइन, तो यहाँ पर लिख दीजिए माइनस वाई। ठीक, और ये क्या लिखा है? Minus a sine x plus b cos x into e की पावर एक्स, इसकी वैल्यू क्या है ये, तो plus d y by d x minus y. ठीक, तो इक्वेशन क्या बनी?
इसको अरेंज कर लीजिए, इन सबको उधर ले जाइए, तो क्या बना equation, d square y by d x square, d y by d x इधर गया उधर गया माइनस में, तो minus two d y by d x minus minus y minus two y इधर आएँगे, ये आपका आंसर है। इसमें फाइनल में कोई भी कांस्टेंट नहीं होगा, अगर कांस्टेंट है तो उसी में जोड़ घटाना करके हटाना है। सेकेंड Order से ज़्यादा आप नहीं जा सकते, क्यों? क्योंकि जितने कांस्टेंट है मैक्सिमम उतना ही Order होगा। तो जैसे ही उतना Order मिल जाए उसके बाद अब आपको कांस्टेंट को हटाने के लिए आपको जोड़ना घटाना ही है, बाकी कुछ नहीं करना। ठीक है, चलिए क्या लिखा है, find the differential equation whose solution is this. इसका मतलब ये हुआ, इसका आपको क्या करना है, Differential Equation निकालना है। तो क्या कर देंगे, इसका तो आप डायरेक्ट ही निकाल लीजिएगा, बस एक क्वेश्चन, बस एक ये गलती है, वो क्या है, चलिए निकाल ही देते हैं। Y is equal to लिखा है a cos x plus three, वो इक्वल की जगह प्लस है वो, ठीक है। तो d y by d x क्या निकला, कितने कांस्टेंट है, एक, तो Order ऑफ Differential Equation एक ही होगा, a। अब क्या हुआ, कॉस का डिफरेंशिएशन माइनस साइन, तो minus a sine x plus three. अब हमें ए को हटाना है और एक ही बार हमने डिफरेंशिएशन कर सकते हैं, तो क्या कर दीजिए, इसको भाग कर दीजिए, d y by d x divided by y is equal to minus a sine x plus three divided by a cos x plus three. A से ए कैंसिल, तो d y by d x divided by y is equal to minus tan x plus three. तो यहाँ से क्या आया, d y by d x plus y tan x plus three is equal to zero. ये आपका आंसर, ठीक। ये आंसर गलत दिया गया है। अब आगे क्या कह रहा है, so that set of function forms a basis of the differential equation this, obtain a particular solution when y is equal to 1, y is equal to 2। ये क्वेश्चन आगे आ जाएगा, फिर हम इसको बता देंगे, ठीक है।
चलिए आज के लिए इतना ही। आज हमने क्या सीखा कि Differential Equation को का Formation कैसे करते हैं। अब हम आगे देखेंगे कि Differential Equation को सॉल्व कैसे करते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट टॉपिक में, नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग सॉल्यूशन ऑफ Differential Equation पढ़ेंगे। शुरुआत फर्स्ट Order फर्स्ट Degree से करेंगे और फिर हायर Order और हायर Degree में जाएँगे। जब ये खत्म हो जाएगा ऑर्डिनरी, उसके बाद हम पार्शियल में जाएँगे, ठीक है। तो अच्छे से मेहनत कीजिए, तब तक के लिए धन्यवाद।